नमस्कार फ्रेंड्स, आज आपका लेसन सेवन है। लेसन सेवन में हम टॉप रो की Q W E R T का यूज़ लेफ्ट हैंड की फिंगर से कैसे करना है वो सीखेंगे। आज का लेसन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि आपको मेरे हर एक लेसन्स में दी गई इंस्ट्रक्शन को अच्छी तरह फॉलो करना है। फ्रेंड्स, आप मेरे सारे लेसन्स कंप्लीट कर लेंगे, फिर आप 60 वर्ड्स प्रति मिनट की स्पीड से इजीली टाइपिंग कर ही लेंगे। इसलिए आपको रेगुलर Typing practice करते रहना है। गाइज, यदि आप मेरी चैनल पे नए हो और आपको टाइपिंग सीखना है तो आपको लेसन वन से स्टार्ट करना होगा और स्टेप बाय स्टेप अब तक के सारे लेसन्स की प्रैक्टिस करनी होगी। टाइपिंग सीखने में कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, बस एक के बाद एक लेसन्स कंप्लीट करते रहना है। अब हम लेसन सेवन स्टार्ट करते हैं। आपको दोनों हाथों की बेसिक पोजीशन होम रो में ले लेनी है। आज के लेसन में हम टॉप रो की Q, W, E, R और T का यूज कैसे करना है वो देखेंगे। सबसे पहले हम Q की को अपनी लेफ्ट हैंड की पिंकी फिंगर से प्रेस करेंगे और होम रो में वापस आ जाएंगे। आपको सिर्फ पिंकी फिंगर को ही टॉप रो में लेके जाना है। रिंग फिंगर, मिडल फिंगर और इंडेक्स फिंगर होम रो में ही रहेगी। आपको हमेशा याद रखना है कि आप टॉप रो, बॉटम रो या keyboard की कोई भी की को प्रेस करते हो तो वो की को प्रेस करने के बाद आपकी फिंगर को होम रो में वापस ले ही आना है। अब हमें टॉप रो की W की को प्रेस करना है तो हम लेफ्ट हैंड की रिंग फिंगर को ही टॉप रो में लेके जाएंगे, W की को प्रेस करेंगे और होम रो में वापस आ जाएंगे। इसी तरह हमें टॉप रो की ई की को प्रेस करना है तो हम लेफ्ट हैंड की मिडल फिंगर को टॉप रो में लेके जाएंगे, ई की को प्रेस करेंगे और होम रो में वापस आ जाएंगे। सेम वैसे ही हमें टॉप रो की आर की को प्रेस करना है तो हम लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर को टॉप रो में लेके जाएंगे, आर की को प्रेस करेंगे और होम रो में वापस आ जाएंगे। अब हमें टॉप रो की टी की को प्रेस करना है तो हम लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर से टी की को प्रेस करेंगे और होम रो में वापस आ जाएंगे। आज के लेसन प्रैक्टिस में आपको लेफ्ट हैंड से Q, W, E, R, T, R space, फिर से Q, W, E, R, T, R space, फिर से Q, W, E, R, T, R space. ये लेसन प्रैक्टिस आपको हर रोज सुबह एक घंटा लगातार दस दिन तक करते रहना है। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपकी लेफ्ट हैंड की फिंगर का यूज़ आपको होम रो और टॉप रो की कौन सी कौन सी की को प्रेस करने के लिए होगा। पिंकी फिंगर से ए और क्यू, रिंग फिंगर से एस और डब्ल्यू, मिडल फिंगर से डी और ई, इंडेक्स फिंगर से एफ, जी, आर और टी। Lesson 7 की यह एक्सरसाइज हर रोज एक घंटा कंटिन्यू 10 दिन तक करना है। लेसन रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपका कीमती समय निकालकर वीडियो को पूरा वॉच करने के लिए धन्यवाद। वीडियो यूज़फुल लगा हो तो लाइक और शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं लेसन 8 के साथ। अपना ख्याल रखें। जय हिंद।